Welcome back guys to this new video and इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to use exports and imports in JavaScript. तो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको इसके पीछे का कॉन्सेप्ट बताता हूँ कि इंपोर्ट्स एंड Exports को हम यूज़ क्यों करते हैं। देखो अभी मेरे पास फाइल खुली हुई है index.js, ठीक है। मुझे यहाँ पर दो फंक्शंस बनाने हैं जो कि होंगे ऐड एंड सब्ट्रैक्ट। अब अगर मैं सारा का सारा कोड एक ही फाइल में लिख दूंगा तो थोड़ा मैसी नहीं हो जाएगा, क्योंकि अगर आप देखो गूगल, जोमेटो, इतने बड़े बड़े ऐप्स हैं कि अगर ये सारा कोड अपने एक ही फाइल में लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा एक फ़ाइल बड़ी हो जाएगी एंड अगर कुछ डीबग करना हो तो भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो हम करते हैं क्या कि हम एक जो कोड होता है हमारा उसको अलग अलग कंपोनेंट्स में बांट देते हैं, अलग अलग फाइल्स में रखते हैं। एंड इसीलिए ही हम जैसे फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पर फंक्शंस को अप्लाई करना है तो मैंने फंक्शंस को यहाँ पर पहले से बना रखा है, आप देख सकते हो। अब इस फंक्शन से घबराना मत, फंक्शन सिर्फ इतना ही है, ये ऊपर उसके ऊपर कमेंट डाला हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं होवर करता हूँ तो मुझे जो चीज़ें मिल रही हैं ये इसकी वजह से मिल रही हैं। ओके, तो ये आप अच्छे से देख लेना। अब ये मेरे को सब्ट्रैक्ट है और ऐड है। मैं करना क्या चाहता हूँ कि ये जो दो फंक्शंस हैं मैं इनको यूज़ करना चाहता हूँ अपने index.js में। तो मैं कैसे कर सकता हूँ? देखो हमारे पास दो वर्जन्स आते हैं JavaScript के। पहले मैं आपको पहला वर्जन दिखा देता हूँ जिसको हम बोलते हैं common JS। Okay, common JS है। अब मैं आपको दिखाता हूँ और आप यहाँ पर देखो जैसे index.js है ना, अगर आप इसको cjs भी लिख दोगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मैं इसको JS ही रहने दूंगा। वैसे तो मैं करूँगा कुछ नहीं, मैं यहाँ पर जाऊँगा, मैं यहाँ पर बोलूँगा मॉड्यूल डॉट Exports और मुझे यहाँ पर ये रख देना है, ठीक है। मैंने यहाँ पर आप देख सकते हो ये करली ब्रैकेट्स के अंदर मैं लिखूँगा ऐड और मैं लिखूँगा सब्ट्रैक्ट। मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब ये कर क्या रहा है, ये कुछ नहीं कर रहा है, ये बस इसको एक्सपोर्ट कर रहा है। Okay, exports add and subtract. और मैं जाऊँगा अपने index.js में जहाँ पर मैं इसको इसको यूज़ करना है। अब मैंने यहाँ पर एक्सपोर्ट कर दिया है, अब मुझे यहाँ पर इंपोर्ट भी तो करना पड़ेगा ना। एक फाइल से एक्सपोर्ट करने के बाद मैं दूसरी फाइल में इंपोर्ट करूँगा। एंड इंपोर्ट कैसे कर सकता हूँ, मैं लिखूँगा यहाँ पर const add subtract equal to require और मैं यहाँ पर डालूँगा फंक्शंस और अब मैं बोल सकता हूँ सब्ट्रैक्ट। ओके, और देखो यहाँ पर मेरे पास नंबर वन आया, मैं डालूँगा वन और यहाँ पर फाइव डाल देता हूँ टू। अगर मैं अब इस फंक्शन का यूज़ करूँगा तो आप देख सकते हो, सॉरी मैंने यहाँ पर गलती कर दी, मेरे को यहाँ पर स्टार्ट लिखना चाहिए था। ओके, आप देख सकते हो मेरे पास थ्री आ गया और यहाँ पर मैंने पैकेज और जेसन में ये चीज़ डाल रखी है, इसलिए मेरा ये रन करेगी कमांड एंड मेरे पास थ्री आ गया। ओके, अब यहाँ पर देखना, एक तो हमारे पास ये तरीका हो गया। ओके, अब यहाँ पर इसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो इतनी ज़्यादा है, जैसे अगर मैं ऐड फंक्शन को नहीं चाहता हूँ, ओके, कि अगर मैं ऐड फंक्शन को नहीं चाहता हूँ इधर तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसको हटा सकता हूँ, तो मेरी फाइल में इंपोर्ट नहीं होगा ऐड फंक्शन। अब आप बोलोगे इसका यूज़ क्या हुआ। फॉर एग्जांपल अगर मैं सिर्फ सब्ट्रैक्ट को यूज़ करना चाहता हूँ, मैं सब्ट्रैक्ट लिख सकता हूँ। इससे जो मेरा बंडल साइज़ होगा ना, फॉर एग्जांपल अगर मैं वेबसाइट बना रहा हूँ तो मुझे ये चाहिए होता है कि जो मेरी वेबसाइट जल्द से जल्द लोड हो जाए, उसके लिए मेरे को कम से कम JavaScript लिखनी पड़ती है। एंड अगर मैं सिर्फ सब्ट्रैक्ट को यहीं पर इंपोर्ट कर रहा हूँ तो मेरे जो इंडेक्स जो जे एस है कम से कम बड़ी हो रही है। तो जितना कम कोड होगा उतनी ही ज़्यादा बेटर मेरी वेबसाइट परफॉर्म करेगी। तो ये बहुत अच्छी चीज़ होती है कि आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो कौन सा फंक्शन आपको चाहिए एंड कौन सा फंक्शन आपको नहीं चाहिए। अब मैंने आपको ये तो दिखा दिया, अब मैं आपको दिखाऊंगा डिफ़ॉल्ट Exports क्या होते हैं। तो डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर आना है। अब मैं चाहता हूँ कि भाई मैं इन दोनों फंक्शन को ना भेजूँ, मैं सिर्फ ऐड को भेजना चाहता हूँ। ओके, अब मैं यहाँ पर आऊँगा। अब मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा कि मैं यहाँ पर ऐड लिख रहा हूँ, मैं क्या बोलूँगा, मैं यहाँ पर ऐड लिखूँगा और ऐड यहाँ पर अगर मैं लिख देता हूँ तो you can see मेरे पास सेवन आ गया, क्योंकि ये ऐड कर रहा है। ओके, इन दोनों नंबर को ऐड करके सेवन आता है। अब यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि अगर मैं इसको लिख दूंगा, फॉर एग्जांपल लिख देता हूँ ऐड टू नंबर्स। ओके, अगर मैं इसको अभी यहाँ पर चिपका दूँ, आप देख सकते हो अभी भी चल रहा है, जबकि यहाँ पर मैंने ऐड को बोला है कि भाई तू ऐड को वो कर, एक्सपोर्ट कर। यहाँ पर मैं किसी और चीज़ को एक्सपोर्ट मतलब इंपोर्ट कैसे, कैसे कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हुआ कि डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट हो गया कि जब आप ऐड को बोल रहे हो तो सिर्फ एक ही चीज़ हमारी एक्सपोर्ट हुई है। जब हमारी सिर्फ एक ही चीज़ एक्सपोर्ट हुई तो हम उसको एज ए डिफ़ॉल्ट बोल सकते हैं कि हमारा डिफ़ॉल्ट एक फंक्शन है, वो डिफ़ॉल्ट वो हमने क्या कर दिया, एक्सपोर्ट किया है। जिसकी वजह से अगर हम यहाँ पर नाम चेंज भी कर देंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि JavaScript को यहाँ पर पता लग जाता है कि भाई हम इसी की बात कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने कोई ऐसे करली ब्रैकेट्स नहीं डाले हुए, इसलिए उसको पता लग जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर ये तो हो गया, लेकिन अब आपको अगर ये सिस्टम समझ में नहीं आया, ये रिक्वायर लिखना है, ये करना है, चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब नए वर्जन ऑफ JavaScript में, जिसको हम बोलते हैं modular JavaScript, उसमें सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। अब हमें क्या करना है, अब दो तरीके बताता हूँ मैं आपको इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट करने के नए JavaScript में। आपको करना कुछ नहीं है, आपको लिखना है यहाँ पर जे एस की जगह mjs, और आपको अभी सारे फाइल में जो भी आप यूज़ करोगे मॉड्यूलर, आपको यहाँ पर mjs पाना है। ठीक है, और आपको यहाँ पर भी mjs कर देना, मैंने यहाँ पर भी कर दिया mjs। आपको अब इसकी ज़रूरत कुछ भी नहीं है। ठीक है, अब ये बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा, क्योंकि ये लिखना थोड़ा इनकन्वीनियंट होता है। आपको करना कुछ नहीं है, आपको जाना है इधर, आपको ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। अब मेरे को एक बात बताओ, अगर आप वैसे लिखते थे तो वो ज़्यादा अच्छा था कि ऐसे ज़्यादा अच्छा है? मेरे को तो ये ज़्यादा बेटर लगा, क्योंकि मैं ऐड और सब्ट्रैक्ट वो देख सकता हूँ और ये भी देख सकता हूँ कि एक्सपोर्ट हो रहे हैं। और इंपोर्ट करने के लिए क्या चाहिए होगा, इंपोर्ट करने के लिए मुझे यहाँ पर चाहिए होगा ऐड सब्ट्रैक्ट फ्रॉम, और मैं फ्रॉम क्या बोल सकता हूँ, डॉट फंक्शंस और मुझे यहाँ पर mjs भी इसके साथ एक्सटेंशन लगाना पड़ेगा। पहले मैं नहीं लगा रहा था mjs को, लेकिन अब लगाना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मैं अब ऐड को ही मेरे को बोलना पड़ेगा, आप देख सकते हो मेरे पास सेवन आ चुके हैं। और मैं कुछ ऐसे भी बोल सकता हूँ, मैं एज बोलकर इसको बोल सकता हूँ ऐड टू नंबर्स। मैं अगर इसको चेंज करना चाहता हूँ इस नाम को तो मैं एज बोल सकता हूँ। एंड मैं अगर ऐसा करूँगा तो आप देखोगे तो भी मेरा फंक्शन रन कर गया, क्योंकि ऐड को मैं एज मान रहा हूँ। मैंने डिक्लेयर कर दिया कि एज की ऑपरेटर से, मतलब एज कीवर्ड से मैंने इसकी जो भी ये फंक्शन था इसको पास ऑन कर दिया। और अगर मैं यहाँ पर ऐड लिखूँगा तो क्या होगा, तो देखो तो ये रन नहीं करेगा ऐड। लेकिन अगर मैं इस, क्योंकि अगर ये लिखूँगा तो ही ये ऐड चलेगा, क्योंकि मैंने एज कीवर्ड से इसको पास ऑन कर दी वैल्यू। ओके, अब ये तो मैंने कर दिया। अब इसमें डिफ़ॉल्ट कैसे करते हैं, डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट कैसे करते हैं, आपको देखो अगर मैं सिर्फ ऐड चाहता हूँ कि ऐड ही एक्सपोर्ट हो जाए, अब ये मेरे को एरर दे रहा है, मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा डिफ़ॉल्ट। ओके, अब ये मेरे को ज़्यादा कन्वीनियंट इसलिए लगता है क्योंकि यहाँ पर देखो मेरे को डिफ़ॉल्ट पता लग गया कि भाई ये डिफ़ॉल्ट जा रहा है, है ना। अगर मैं यहाँ पर चाहूँ तो मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ ऐड, ऐड बोल सकता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पर ऐड करूँगा, देखो मेरे पास ऐड आ गया। अगर मैं ऐसे करूँगा तो मैं बोल सकता हूँ ऐड टू नंबर्स, तो आप देखोगे तो भी चल गया, क्योंकि यहाँ पर ये डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट कर रहा है। तो हम यहाँ पर इसको कोई सी भी नाम से बुलाएं, इसको पता लग जाता है इस फाइल को कि भाई ये आदमी ऐड को ही मांग रहा होगा, क्योंकि इसने डिफ़ॉल्ट किया है इस चीज़ को, मतलब डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट किया है। और ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ एक्सपोर्ट अगर मैंने डिफ़ॉल्ट कर दिया तो मैं बाकी नहीं कर सकता, मैं यहाँ पर सब्ट्रैक्ट भी भेज सकता हूँ। सॉरी, मुझे यहाँ पर आ, थोड़ा सा जुगाड़ लगाना पड़ेगा। ओके, एंड मुझे क्या करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट सब्ट्रैक्ट। तो आप ऐसा लिख सकते हो। ओके, मैंने ऐसे लिख दिया। और मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर सब्ट्रैक्ट भी मंगवा सकता हूँ, सब्ट्रैक्ट। और ये देखो, देखो चल गया ना मेरा काम। हाँ, अच्छी बात थी। अब ये तो मैंने आपको दिखा दिया M G S and M J S ये चीज़ करके, लेकिन अब आप इसको बिगाड़ना नहीं चाहते, अगर कुछ मत करो, एम इसको ऐसे ही रहने दो, ठीक है। तो मैंने इसको ऐसे ही रहने दिया और देखो ये मेरा ऑटोमेटिकली mjs से जे एस बन गया ऑटोमेटिकली। क्यों बन गया, ये मैंने इसमें एक एक्सटेंशन डाउनलोड कर रखा है, उसकी वजह से यहाँ पर ये हो जाती चीज़ें। अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप इन ऑटो इंपोर्ट को डाउनलोड कर सकते हो। ऑटो इंपोर्ट मैं भी अभी कर लेता हूँ, ये शायद मैंने किया नहीं होता। आप इसको एक बार इंस्टॉल कर लेना, ये आपके सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली इंपोर्ट कर देता है जो भी आपको ज़रूरत होगी। तो आपने इसको इंस्टॉल कर लिया, अच्छी बात है। अब मैं आपको क्या दिखा रहा हूँ, आपको ये जे एस ही रहने देना है। इधर आओ, ठीक है। आपको क्या करना है, टाइप लिखना है, टाइप मॉड्यूल, ठीक है। अब मॉड्यूल आप देख सकते हो एक कॉमन जेएस है और एक मॉड्यूल है, ओके। अब मैं क्या करता हूँ, अब वही चीज़ें जो मैं mjs के साथ कर रहा था, जब मैंने यहाँ पर mjs लिखा था, वही चीज़ें मैं विदाउट एनी कुछ कर सकता हूँ, मतलब विदाउट एनी एक्सटेंशन चेंज मैं कर सकता हूँ। टू नंबर्स वन थ्री, तो उसने मुझे कह दिया, एक एरर दे दिया। तो यहाँ पर क्या हुआ, ओके यहाँ पर मैंने mjs लिखा हुआ था, मैं इसको ठीक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरे पास फोर आ गया है ना, अमेजिंग चीज़। अब ये ध्यान रखना कि हम exports and imports का इसलिए इस्तेमाल करते हैं ताकि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो क्लटर ना बन जाए, सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड हों, तो ये आप याद रखना। दोस्तों इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अब मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा प्रोमिसेस क्या होते हैं इन JavaScript. Bye bye.